हेलो माई डियर स्टुडेंट एलेटर टू गॉड भगवान के नाम एक पत्र ठीक है या भगवान को पत्र लॉंग एंसर टाइप कुश्चिन एंड सॉर्ट एंसर टाइप कुश्चिन हम लेके आए हैं और हमने यहां पर ओनली मॉस्ट इंपार्टेंट कुश्चिन जो हैं शर्चिन नहीं लिए हैं और मैं जो पिछली बार में पेराग्राफ करवाया था मैंने पैराग्राफ से संभंधित Quindi करवाये थे पैससे सम्भंधित बैट जाएगा एक बार शेर करना है सभी को हुआई डिड लेंचो राइट अलेटर टु गॉड हुआ रिसीब डिस लेटर अंड लेटर एंड फी डिड ही डू कहने का ताथ पर ये है कि हुआई डिड लेंचो राइट एल लेटर अर्थात लेंचो ने to God अर्थात लेंचो ने हॉईग मिन्स क्यूं लेंचो ने राइट माने लिखा a letter to God इश्वर को एक पत्र क्यूं लिखा क्यूं लिखा who received और किसने प्राप्ट किया this letter इस पत्र को and did he do और उसने क्या किया and did he do और उसने क्या किया मतलब पत्र को कौन प्राप्ट किया और वो क्या किया एक क्वेशन इस प्रकार भी इसका बन सकता है what made लेंचो right to God what was it result यानि कि लेंचो ने इश्वर को पत्र क्यूं लिखा और उसका क्या परणाम हुआ या एक क्वेशन ऐसे भी इसका बन सकता what was लेंचो लेंचो कौन सा what कौन था और what what circumstances forced लेंचो to seek help from God तो सारे क्वेशन का एक ही answer होगा ठीक है तो देखिए why did लेंचो write a letter to God क्यों लिखा था पत्र तो आप उसका उत्तर लिखेंगे लेंचो writing पर विशेश ध्यान देना है writing अगर आपकी कमजोर हुई तो ये समझ लीजिए कि आपके number भी कमजोर होगे marks भी कमजोर होगे तो लेंचो was a hard working farmer लेंचो कौन था लेंचो was a hard working farmer लेंचो एक hard working अर्थात कठिन परिस्रम करने वाला कठिन परिस्रम करने वाला कौन था कठिन परिस्रम करने वाला किसान था कौन था किसान था एक कठिन परिस्रम करने वाला एक महंती किसान था ठीक है लेंचो वाज हाड working farmer फिर क्या था the hail storm had completely destroyed the crop hail storm hail storm का मतलब होता है hail storm मतलब ओलो ने had completely destroyed the crop उसकी फसल को पूरी तरह नस्ट कर दिया था लेंचो फियर्ड लेंचो डर गया था लेंचो फियर्ड लेंचो डर गया था क्यों डर गया था भाई लेंचो क्यों डर गया था they would have no crop that year क्योंकि उसके पास कोई फसल इस वर्ष के लिए नहीं थी his family would stray उसकी फैमिली his family is stray अर्था उसकी फैमिली क्या है पूरे वर्ष भूंकी रहेगी still he had one hope the help from God अब उसके पास एक मातर आशा बची थी ईश्वर की सहायता ठीक है he was sure that no one idea no one dies of hunger he was sure वो sure था यानि उसको बिश्वास था कि no one dies of hunger वो कोई भी भूंक से नहीं मरेगा as God's eyes see everything कि God की आँखें सब को देखती है he would help him without fail और वो सब की मदद करती है ठीक है I'll throw the night Lencho kept thinking of God's help पूरी रात Lencho सोचता रहा God's help ईश्वर की मदद के बारे में ठीक है पूरी रात वो ईश्वर की मदद के बारे में सोचता रहा He was an ox being a man He was an ox being a man वो मनुष्य होते हुए भी एक बैल था Nevertheless he knew how to write Nevertheless Nevertheless he knew how to write किन्तु फिर भी वो लिखना जानता था At daybreak he decided to write a letter और daybreak मतलब सुबा होते ही At daybreak सुबा होते ही He decided उसने निरने लिया To write a letter एक पत्र लिखने का To God भगमान को He wanted to tell him That he did not help His family would strive The postman collected money From his employees Postman ने धन एकठा किया अपने employees मतलब अपने करमचारियों से And friends और दोस्तों से He contributed a part of his salary उसने अपनी salary अपने वेतन का भी हिस्सादान में दिया Thus he raised दस माने इस परकार He raised 70 pesos इस परकार उसने 70 पैसों का संग रह किया था ठीक है इस परकार उसने 70 पैसे 81 किये Raised माने 81 किये Then he sent lencho the envelope Containing money And letter as signature of God Then he sent lencho the envelope Containing money आप हिंदी भाशी क्षेतर के वेक्ति हैं Student हैं इसलिए आपको हर एक meaning का अर्थाना चाहिए और वो जो प्रशन आपको अंग्रेजी में पूछा गया है उसकी आपको हिंदी आनी चाहिए जब आप हिंदी में कहानी पता होगी तो आप ट्रांसलेट करके बनाते चले जाएंगे तो देन ही सेंट lencho ये वाली PDF हम आपको टेलिग्राम पे दे देंगे देन ही सेंट lencho दी एन्वेलब कॉंटेनिंग मन्मनी आइंड लेटर एज सिगनेचर फॉफ गॉड मतलब उसने उस लिफाफे में वो धन रखा और इश्वर के हस्ताक्षरवाला पत्र उसको भेज दिया ठीक है यह कोईशन हो गया अब दूसरा प्रसनाता है कि हाव डू उयू लाइक डि करेक्टर आप डिपोस्ट मास्टर How do you like the character of the postmaster in the story A letter to God Give reason for your answer Sketch the character of the postmaster in the story A letter to God मतलब कहने का यह है कि postmaster का चरित्र चित्रन करना है Sketch the character of the postmaster in the lesson A letter to God कहानी के पात्र Postmaster नहीं जिसको हम डाकपाल बोलते हैं और postman जिसको हम डाकिया बोलते हैं डाकपाल वो होता है जो head up department होता है ठीक है? डाक विभाग में डाक खाने का और डाकिया वो होता है जो डाक में जो पोस्ट में वो होता है जो सघरघर चिथियां बाटता है तो यह अंतर आप समझीए तो हाउ डू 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 यू लाइक दी करेक्टर मतलब कहानी में क्या है कि डाकपाल का चरित्र आप किस प्रकार प्रसंद करते हैं अपना तर्क संगत उत्तर देना है आपको या करेक्टर इसके इसकेश ही माल लो तो है तो हैं जब पोस्ट मैन ने सोब्ड ए लिटर दिखाया एक पत्र दिखाया जब डाकिया ने इस्वर के नाम भेजा गया पत्र डाकपाल को दिखाया था तब क्या हुआ था दिपोस्ट मास्टर ब्रोक आउट लाफिंग बट अल्मोस्ट इमेडियेटली ही टर्न्ड सीरियस तो जब डाकिया ने जो डाकपाल था उसको पत्र दिखाया तो वो जोर से हसा लेकिन शीगर ही क्या हो गया वो सीरियस हो गया उसने स्वयम से कहा हूआट फेट क्या विश्वास है ku रट दिस लेटर काश ये पत्र लिखने वाले की तरह वह भी विश्वासी होता, उसने ऐसा कहा, कि what faith क्या विश्वास है, I wish, काश, I wish का मतलब काश, I had, वह भी, the faith माने विश्वासी होता, आप the man who wrote this letter, उस आदमी की तरह, वह भी विश्वासी होता, जिसने पत्र लिखा, इश्वर के प्रती He collected money from the employees, अपने नौकरों से, अपने करमचारियों से, उसने money collect किया, and he himself gave part of his salary, and he, और उसने भी स्वयम से, अपनी salary का कुछ भाग दिया, Anyhow he sent, Anyhow he sent to the needy, needy माने, आवशक्ता है जिसको, लाभार्थी कह सकते हैं या जरूरत मंद कह सकते हैं, तो Anyhow, Anyhow, कैसे भी, He sent to the needy man a little more than half, whereas the little writer wanted 100 pesos, यानि कि, जो जरूरत मंद व्यक्ती को भेज दिया था वो धन, और इतना नहीं था जितना उसने मांगा था, Anyhow he sent, अब वो कितना था, उतना नहीं था, जितना उसने मांगा था, लेकिन उसने सेंट कर दिया, कितना निड़ी, किसको निड़ी मैंन को, क्या a little more than half, whereas, तो जैसा उसने मांगा था, उतना तो नहीं था, लेकिन जो little, थोड़ा आधे से थोड़ा ज़्यादा था, The letter writer wanted 100 pesos, क्योंकि letter writer अर्था, letter का पत्रलेखक जो था, वो 100 पैसे चाहता था, The postmaster experienced the contentment of a man who has performed good deed, but Lencho called the employees of the post office as a bunch of crooks, because they received less money, what he asked for, तो दी पोस्ट मास्टर experienced, तो डाकपाल ने अनुभह किया, ठीक है, डाकपाल ने अनुभह किया, contentment of a man who has performed good deed, बट Lencho called employees, मतलब उसने तो अपनी जान में बहुत अच्छा काम किया था, डाकपाल ने, लेकिन क्या था, Lencho called the employees of the post office, लेकिन Lencho ने called माने वो कहता था, employees माने करमचारियों को, post office के करमचारियों को, as a bunch of crooks, bunch of crooks का मतलब होता है, बेमानों का समूह, गदारों का समूह, bunch of crooks माने ठगों का समूह, post office के करमचारियों को कहता था, क्योंकि, the received less money, what he asked, क्योंकि, कम ही धन प्राप्त हुआ था, जितना उसने मांगा था, ठीक है, अब जितना उसने मांगा था, उससे कम ही धन प्राप्त हुआ था, आप देखें, तीसरा प्रसन है, यहाँ दो नमबर लिगए, यह तीसरा प्रसन है, राइट एक करेक्टर, इसके जब लिंचो, most important है, लिंचो का करेक्टर, इसकेच लिखना है, चरीचित्र लिखना, लिंचो वाज हार्ड वर्किंग फार्मर, आप जानते हैं, तो यह हेडिंग बना के भी आप लिख सकते हैं, यह हार्ड वर्किंग फार्मर, तो लिंचो वाज हार्ड वर्किंग फार्मर, एक दिन उसने देखा कि उसने सारी उसकी फसल जो है बरबाद हो गई है किस कारण से वर्षा और ओलों के गिरने के कारण से और टोटली डिस्ट्रॉइड हो गई सब डैमेज हो गई ही वाज वेरी पूर वो बहुत गरीब था फैमली के सपोर्ड में था सहायता करता था ठीक है वह जो है अपनी फैमली को सपोर्ड करता था अपने परिवार का पालन को सब्सक्राइब अपनी family को support करना साहता करना but his crops were ruined परंत उसकी फसल बरबाद हो गई थी so he turned to God in distress तो फिर क्या हुआ था तो बिपत्ति में इश्वर की ओर turned माने घूमा या मुडा या प्रेरित हुआ इस ओर की ओर ठीक है distress माने दुख में कठनाई में he was very simple he was very simple and innocent वो बहुत ही साधारन और निर्दोस था he निर्दोस या मासूम इन्नोसेंट मैंने कह सकते हैं he had great faith in God उसका बहुत महान विश्वास था God में इश्वर में he wrote a letter उसने एक पत्र लिखा to God मैंने God को to help him उसकी मदद करने के लिए sending a hundred pesos 100 pesos भेज कर मदद करने के लिए पत्र लिखा था the story disclosed the story disclosed that lunch was very simple story हमें बताती है कहानी हमें बताती है कि lunch बहुत simple था innocent था honest था इनिमानदार था hard working कठीन में करने वाला था his faith in God was unique unique माने विश्यस उसका जो इश्वर में विश्वास था विश्यस था ठीक है अभी तक अगर हमारे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो कर लिजे क्योंकि यहाँ daily live classes हिंदी की मिलती है और फिर अनविश्यों की भी हम देने की कोशिश करते हैं how did luncho feel short answer देखे short answer हम लेकर किया है how did luncho feel when it began to rain मतलब जब पानी बरसने लगा तब luncho ने किस प्रकार महसूस किया when it began to rain luncho went out for the pleasure of feeling the rain on his body ठीक है when it began to rain जब पानी बरसने लगा luncho went out luncho बाहर गया for the pleasure माने आनंद के लिए feeling माने अनुभ़ो करने का rain माने वर्षा का and then his body माने अपने शेर कर अपने शेर कर वर्षा का अनुभ़ो करने के लिए बाहर चला गया his fields needed some rain so he was very happy उसके field बाने खेत needed माने खेतों को आवस्चकता थी his fields needed उसके खेतों को आवस्कता थी समरेन कुछ पानी की सोहीवाज वेरी है पिसले वो बहुत प्रसंद था यही प्रसंद आपका पूचा मतलब क्या लिखा What did Lencho write to God Lencho ने भगवान को क्या लिखा तो Lencho wrote to God Lencho ने भगवान को लिखा क्या लिखा क्या लिखा If If you do not help me अगर आप मेरी सहायता नहीं करते हैं My family and I will go hungry मेरी family मेरा परिवार और मैं भूखो मर जाऊंगा भूखा रहूंगा दिस यर मने इस वर्ष I need a hundred pesos मैं 100 रुपे चाहता हूँ in order to sow my field मैं अपने खेत बोने के लिए again मने दुबारा and to live until the corp comes और तब तक जीने के लिए जब तक अगली फसल नहीं करती है फिर है How much How much money did Lencho need and how much he did get कितना धन लंचो चाहता था और कितना प्राप्त कर पाया He had received only 70 pesos while he had requested God to send him a hundred pesos मतलब उसने 70 पैसे प्राप्त किये जब कि वो 100 पैसे God से मांग रहा था ठीक है चलो अगला प्राप्त कहता Why did Lencho called the postal employee जे बंचाफ क्रोक्स व्रस्टाचारियों का समूह यानि की बंचाफ क्रोक्स का मतलब क्या है व्रस्टाचार फर मक्कारों का समूह क्यूं मानता था postal employee को वाज ही राइट इन डूइंग सो ठीक है डूइंग सो मतलब क्या उसका ऐसा कहना उचित था वाज ही राइट क्या वो सही था इन डूइंग सो ऐसा करने में When Lencho received only 70 pieces तो जब Lencho ने only 70 pieces प्राप्त किये Instead of 100-5 के बज़ाए 70 ही प्राप्त किये he called the postal employees तब उसने कहा postal employees मने दाक करमचारियों को ए बंचाफ क्रुक्स मतलब धोकेवाजों का समूह he was not right in doing so उसने ऐसा कहने में सही नहीं किया क्योंकि बेचारे दाक करमचारियों नहीं पैसा दिया था और फिर उन्हीं को धोकेवाज कहते हो तो why was lancho annoyed with the postal employed मतलब lancho जो था वो क्रोधित annoyed बने क्रोधित था नाराज था with the postal employees दाक करमचारियों से नाराज था क्यों lancho received letter on the following Sunday ठीक है lancho received letter on the following Sunday मतलब कहने का ये है कि अगले रभी वार को lancho को पत रगले रभी वार को मिला lancho had requested God to send him 100 pesos तो lancho जो था वो उसने प्रार्थना की थी God says उसको भेजने के लिए 100 पैसे when he found only 70 pesos जब उसने फांड माने पाया केवल 70 पैसे in the envelope माने लिफाफे में he become annoyed तब वो क्रोधित हो गया छटा question देखो when did lancho received the letter why did he became angry तो lancho received the letter मतलब when जब जब lancho ने पत्र प्राप्त किया ठीक है when did lancho receive the letter जब lancho ने पत्र प्राप्त किया तो वो नाराज क्यों हो गया lancho received the letter next Sunday अगले अभीवार को उसने रिसीब किया he was angry find only 70 पैसोज in the envelope instead of a hundred सव की बजाए केवल 70 पैसे उसने लिफाफे में प्राप्त किया इसलिए वो क्या था नाराज हो गया था why did lancho need help from God why did lancho need help from God lancho ईश्वरिक से सहता क्यों चाहता था या फिर why did lancho ask for God for money फिर भगवान से धन क्यों कहा lancho's crop was totally destroyed कितनी बार बता है उपने lancho's crop was totally destroyed due to hail storms यानि की ओलों के तूफान से क्या हुआ था उसकी सारी फसलनस्ट हो गई थी there was no one to help him वहाँ पर उसकी मदद के लिए कोई नहीं था he believed that God उसको ईश्वर पर विस्वास था would certainly him कि वह उसकी सहायता करेंगे therefore he wrote a letter इसलिए उसने क्या किया था एक लिटर लिखा था टुगॉड मने भगवान को and ask from 100 पी सोड और उनसे सौ पैसों की मांग की थी अगला प्रस्ण है why did the post man go to his boss laughing heartily laughing heartily मतब डागपाल हंसते वे अपने बास के पास क्यों गया डाकियां हसते अपने बास के पास क्यों गया डाकपाल तो दी पोस्ट मैं सा दलेटर कि अधा पोस्ट मैं सा दलेटर कि डाकिये ने इश्वर के सम्मंधित दी लेटर आइड्रेस टू गॉड इश्वर से के पते से सम्मंधित पत्र को देखा किसने डाक मैंने ही वाज सर्प्राइट वाज चरह चकित हो गया ही वेंट टू हीज बास वो अपने पास बास के पास गया लाफिंग हरिटली हासते हुए थ्रो तो इंट ऑउड को तो एब ग्रीश जबस निवह इसा है पता कभी नहीं देखा था भगवान का नवा प्रश्न है तो वो जो लेंचो था वो लेंचो क्यों नहीं चाहता था कि उसका धन मेल से भेजा जाए यानि कि मेल मतलब डाक से भेजा जाए तो he did not want the money to be sent by mail because the post office employees वेरे बंचाफ क्रूक्स वेरे बंचाफ क्रूक्स क्योंकि वो इसलिए नहीं चाहता था क्योंकि वो जानता था कि जो post office के करमचारी हैं वे सभी धोखेबाजों के समूह थे Why did Lencho displeased when he received only 70 पैसे 70 पीसोज मतलब लेंचो आपरसन डिसपलीज माने अपरसन क्यों हुआ When he received only 70 पीसोज जब उसने केवल 70 पैसे प्राप्त किये तो Lencho क्यों दुखी हुआ क्यों क्या हुआ Displeased हो गया Displeased मतलब नाराज अपरसन लेंचो वाज Angry to find only 70 पीसोज in the envelope instead of a hundred क्योंकि 100 की बजाए उसने 70 पैसे ही प्राप्त किये थे लिफाफे में अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो ग्यान सिंदू कोचिंग क्लासेस को अवश्य सब्सक्राइब कर लें और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें इसकी PDF भी आप सेयर करते रहें और notes बनाते रहें क्योंकि college खुलने की अभी संभावना इस माह में भी नहीं रही तो क्या बताया जाए आप लोग मेहनत करते रहें क्योंकि सरकार को क्या है वो तो कह देगी कि आपको पिक्जाम देना है मार्च में तो आपको देना है और 30% उसने syllabus भी गटाया है इसलिए आप टेंशनाइट रही है पढ़ने के मूड में रही है ठीक है चलो बहुत अच्छी चलो बहुत अच्छे और कमेंट करते रहे हो कोई दिक्कत हो तो कमेंट करते रहे हो और PDF ये आपको मिल जाएगी कैसा लगा ज़रूर बताइएगा लाइक करके और अच्छा नहीं लगा है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं और अच्छा लगा है तो लाइक भी कर सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं के लिए टॉपिक के साथ